हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जो छात्र अभी तक गणित में कुछ नहीं पढ़े हैं वो छात्र बिना पढ़े गणित में पास होने का एक ट्रिक बताएंगे। ये ट्रिक यदि आप समझ जाते हैं तो आप गणित में आसानी से पास हो जाएंगे। फ्रेंड्स, ये आपके सामने उत्तर पुस्तिका है। इस उत्तर पुस्तिका पे प्रश्न हल करके समझाएंगे कि आप बिना पढ़े भी गणित को कैसे हल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपके पेपर में 20 नंबर का आपका बहुविकल्पीय प्रश्न होगा, ठीक है। क्या होगा? बहुविकल्पीय होगा, ठीक है। देखिए अब बताएंगे फ्रेंड्स क्या करना है। ये जो 20 नंबर का बहुविकल्पीय प्रश्न होगा फ्रेंड्स, तो इसको आप क्या कीजिएगा कि एक दो घंटा, दो घंटा बाद कीजिएगा, दो घंटे बाद ही हल कीजिएगा इसको, ठीक है। आ रहा होगा तो पहले हल कर सकते हैं, यदि एक भी क्वेश्चन उसमें से नहीं आ रहा है आपको तो इसको आप लास्ट में कीजिएगा। ये इसलिए आपको बता रहे हैं कि आपके हो सकता है कि बगल के जो छात्र होगा उसको कुछ ना कुछ आ रहा होगा, वो भी आपका हेल्प कर सकता है या आपको और कहीं से हेल्प मिल सकता है। फ्रेंड्स, आप समझदार हैं, समझ सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, 50 नंबर का जो लिखित होगा, वर्णनात्मक होगा, यानी 50 नंबर का आपको उत्तर पुस्तिका पर लिखना, उस प्रश्नों को आप कैसे हल करेंगे यदि इसके बारे में कुछ नहीं जानते हैं तो। फ्रेंड्स, इसके बारे में आपको समझाएंगे। फ्रेंड्स चलिए यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, आपके गणित में क्या होता है कि स्टेप मार्किंग होता है, यानी जितने स्टेप में आप प्रश्नों को हल करते हैं उसके अनुसार आपको नंबर मिलेगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि इन जो चार यहाँ पे पॉइंट लिखे, इस चार पॉइंट को ध्यान दीजिएगा। पहले आपको हर प्रश्न में प्रश्नानुसार लिखना है, उसमें माना की लिखना है, दिया है, चिन्ह का प्रयोग, चिन्ह का मतलब ये बराबर का प्रयोग जरूर कीजिएगा, या इसका प्रयोग कीजिएगा या आप इसका प्रयोग जरूर कीजिएगा, प्रत्येक सवाल में कीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। यदि आप इन चार चिन्हों का प्रयोग करते हैं तो आपका नंबर जरूर गारंटी देते हैं कि आपका एक दो नंबर जरूर बढ़ जाएगा, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स, आपको जो 50 नंबर का लिखित प्रश्न आएगा उसको आपको हल करके बताते हैं कि आपको कैसे हल करना है। देखिए फ्रेंड्स, ये आपके सामने प्रश्न है। देखिए ये आपके सामने प्रश्न है ख का है। जैसे इस सवाल को आपको करना है, ये 4 नंबर का प्रश्न है। कितने नंबर का है? 4 नंबर का है। अब इस प्रश्न को आप कैसे हल करेंगे उत्तर पुस्तिका पे, तो फ्रेंड्स ये आपके सामने उत्तर पुस्तिका था, इस पे आपको हल करके बताते हैं, ठीक है। पहले क्या कीजिएगा कि आप इसको प्रश्नोत्तर संख्या लिखिएगा, ठीक है। क्या लिखेंगे? प्रश्नोत्तर, प्रश्नोत्तर संख्या ऐसे लिखिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, ये किस नंबर का है, देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दूसरे नंबर का कौन सा प्रश्न करने जा रहे हैं, ख ना, यहाँ पे डालिएगा दूसरा, ठीक है, यहाँ पे दो, और कोष्टक में इस तरह लिख दीजिएगा ख, यानी कि दूसरे का ख कर रहे हैं, ठीक है। अब लिखने के बाद देखिए अब इस सवाल को कैसे हल करेंगे आप, इस इस सवाल के बारे में आप कुछ नहीं जान रहे हैं, फिर भी इस सवाल को हल करके बताते हैं कैसे हल करेंगे। देखिए, दो संख्याओं के वर्गों का अंतर 180 है, छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का आठ गुना है, दोनों संख्या ज्ञात कीजिए। अब फ्रेंड्स इसके बारे में हमें कुछ नहीं पता है, तो देखिए आप कैसे हल करेंगे। यहाँ पे पहले लिखिएगा माना, ठीक है, जो बताएं उसी में से लिखना, पहले लिखिएगा हर सवाल में माना कि, ठीक है, माना कि। अब माना कि, अब देखिए अब इसके बारे में तो हमें कुछ पता नहीं है। यहाँ पर करें दो संख्याओं के वर्गों का अंतर 180 है, छोटी संख्या का वर्ग, छोटी संख्या दिया है ना, तो यहाँ पे दो संख्या, तो यहाँ पे मान लीजिएगा माना दो संख्याओं के यहाँ पे लिखिए दो, सवाल एक उतार लीजिएगा यहाँ से यहाँ तक, दो संख्याओं। फ्रेंड्स जिसको नहीं पता उसको बता रहे, जिसको पता होगा तो अच्छे से अपना मान के लगाएगा, ठीक है। उसके बारे में हम सवाल अब लोड कर दिए हैं, वो सवाल आप देख के उसको हल कर लीजिएगा, ठीक है। दो संख्याओं के वर्गों का अंतर, इसी सवाल को यहाँ से लेके यहाँ तक उतारिए पहले, ठीक है, वर्गों का अंतर। देखिए स्टेप मार्किंग है इसलिए स्टेप बढ़ाइए, कितना है 180, अंतर कितना है 180। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे फ्रेंड्स, आप मान लीजिए, ठीक, यहाँ पे है कि छोटी संख्या दिया है ना, देखिए अगला स्टेप में क्या है आपका, छोटी संख्या का वर्ग है ना, तो यहाँ पे लिखिए छोटी संख्या। अब यहाँ माना कि देखिए लिखिए छोटी संख्या, छोटी संख्या क्या लिखेंगे आप, यहाँ पे छोटी संख्या आप मान लीजिएगा यक्स, क्या मानेंगे आप, छोटी संख्या यक्स मान लीजिए। तो इसमें से छोटी संख्या ये है, और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इतना तो आपको पता होगा जब दो संख्या, एक छोटी संख्या है तो एक बड़ी संख्या होती होगी, तो यहाँ पे बड़ी संख्या क्या मानेंगे आप, यहाँ कर लीजिएगा बड़ी संख्या, ठीक, बड़ी संख्या। अब देखिए फ्रेंड्स जब बड़ी संख्या लिखेंगे तो यहाँ पे आपको कितना यक्स माने हैं, और जब फ्रेंड्स अंतर दिया रहेगा सवाल में ना, देखिए यहाँ पे सवाल में जब अंतर देगा तो इसको क्या कीजिएगा, जो संख्या माने उसमें इसको जोड़ दीजिएगा, तो यक्स प्लस कितना हो जाएगा 180 हो जाएगा, ये मान लिया आप। अब यहाँ पे लिखा है कि छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का आठ गुना। अब देखिए क्या करना, इतना मानने के बाद, ठीक है, आप प्रश्न से मान लिए, दिखा दिए आप, एक लाइन छोड़ के लिखिएगा। अब यहाँ से लिखिए प्रश्नानुसार, क्या लिखेंगे, प्रश्नानुसार। अब देखिए प्रश्नानुसार लिखेंगे। अब फ्रेंड जैसे हमको कुछ नहीं पता है तो देखिए जो मानेंगे आप ना उसी को देखिए, जैसे कहा है छोटी संख्या का वर्ग जो है, छोटी संख्या का वर्ग, वर्ग मतलब जानते इतना तो पता होगा कि वर्ग मतलब दो घात होता है। देखिए यहाँ छोटी संख्या मतलब क्या माने, यक्स है तो यक्स लिख लीजिए और बराबर कर लीजिए, यहाँ पे यक्स प्लस एक सौ अस्सी कर लीजिए, ठीक है। करने के बाद अब वर्ग दिया है ना, वर्ग यहाँ पे, यहाँ पे वर्ग कर लीजिए, छोटी संख्या का वर्ग जो है, छोटी संख्या का वर्ग, वर्ग मतलब होता है दो घात, वर्ग कर लेंगे। और इधर क्या दिया है, संख्या का आठ गुना है, तो बड़ी संख्या कितना गुना, आठ गुना, यानी कि ये बड़ी संख्या है, तो इसका क्या करेंगे, आठ का गुणा कर लेंगे, गुणा मतलब गुणा कर लेते हैं। यहाँ लिखना होगा तो लिख सकते हैं कि ये छोटी संख्या, समझने के लिए छोटी संख्या, बराबर का चिन्ह, बड़ी संख्या, बड़ी संख्या, इधर क्या है, बड़ी संख्या, इसका कितना गुना, आठ गुना, ठीक है। इस तरह स्टेप बढ़ा देंगे फ्रेंड्स ना, तो क्या होगा कि आपके नंबर बढ़ जाएंगे। अब देखिए इस सवाल को हल करना कैसे हल करेंगे। मान लीजिए आपको कुछ नहीं पता है तो ये तो पता होगा ना कि इसको यक्स स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक, ये तो कम से कम नहीं पता है तो इसी तरह उतार दीजिए। देखिए आठ का यक्स में कर देंगे आठ यक्स प्लस, अब आठ का मतलब अट्ठारह, एक सौ अस्सी का आठ मतलब आठ शून्य शून्य अट्ठा चौंसठ, आठ कम छः चौदह, ठीक है, एक सौ चौवालीस। अब देखिए फ्रेंड्स, यदि हमको कुछ नहीं पता है तो इतना भी छोड़ के चले आएंगे ना, तो चार नंबर का प्रश्न है ना, तो कम से कम चार नंबर में इतना यदि आप करके आ जाएंगे तो दो नंबर कहीं नहीं गया है, तो दो नंबर आपको पूरा देगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह ये ट्रिक लगाते हैं तो आप ज़रूर पास हो जाएंगे, ठीक है। आपका यदि सत्तर नंबर का पेपर है फ्रेंड्स, तो सत्तर नंबर में आपको कम से कम चालीस से पैंतालीस नंबर यदि स्टेप बाय स्टेप करते हैं तो चालीस से पैंतालीस नंबर आसानी से मिल जाएगा, ठीक है।